अस्सलाम वालेकुम। Recipes With Me चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं बंगाली रसगुल्ले या फिर छेना रसगुल्ले। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और इनको घर में हम आसानी से बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये मार्केट में बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं, लेकिन घर में बनाई हुई चीज़ की जो आदत होती है, एक तो वो बहुत अच्छी होती है और दूसरा ये है कि उसकी खुशी बहुत ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बंगाली रसगुल्ले। इसके लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो आप यहाँ पर देख लें। यहाँ हमने फुल फैट मिल्क ले लिया है, ये हमने एक लीटर लिया है और ये मदर डेयरी का है। साथ ही हमने दो लेमन ले लिए हैं, इसका हम जूस यूज़ करेंगे। दो छोटी इलायची ली हैं, इसको हम तोड़कर ऐड करेंगे। साथ ही हमने यहाँ पर ले ली है एक कप शुगर। जितनी हमने शुगर ली है इतने ही हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी डालेंगे एक कप और हाफ़ कप, यानी कि डेढ़ कप हम इसमें पानी यूज़ करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम अपने दूध को बॉईल करने के लिए रख देते हैं। दो टीस्पून हमें मैदा चाहिए। तो दूध को बॉईल करने के लिए एक वेसल ले लिया है मैंने, इसमें हम अपना सारा दूध ऐड कर देंगे, उसको हाई फ्लेम पे उबाल आने तक पकाएंगे। दूध को हमने उबलने के लिए रख दिया है, इसे हम हाई फ्लेम पे कवर करके उबाल आने तक पका लेंगे। और साथ ही हमने जो लेमन लिए हैं उसका हम जूस बाहर निकाल लेंगे। दूध में हमारे उबाल आ रहे हैं और ये काफ़ी बड़े-बड़े उबाल आ रहे हैं। तो गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल स्लो कर दिया है और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे आधा कप दूध और, ताकि दूध का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा डाउन हो जाए। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसमें एक एक टीस्पून के करीब डालते जाएंगे अपना जूस जो कि हमने निकाल के रखा हुआ है। ये हमने लेमन का जूस निकाल लिया है। अब इसमें हम डालते जाएंगे और हल्के हल्के चम्मच चलाते जाएंगे इस तरीके से। फिर हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून भर के। ये इस तरीके से एक एक चम्मच डालते जाएंगे लेमन का जूस और इस तरीके से हम इसमें हल्के से चम्मच चलाते जाएंगे और तब तक डालेंगे जब तक कि दूध हमारा बिल्कुल फट नहीं जाता। दूध हमारा फटने लगा है आहिस्ता आहिस्ता से। आप देख सकते हैं कि ये छेना बनने लगा है, ये देखिए। अब इसमें हल्के से हम यूँ चम्मच चलाएंगे ताकि ये पूरी तरीके से फट जाए। अब ये देखिए पानी बिल्कुल अलग होने लगा, ये देखें आप। तो अब इसको हम छान लेंगे। यहाँ पर मैंने एक स्टैंडर ले लिया है, इसके नीचे एक डिश लगा ली है और इस पर हम डालेंगे एक कॉटन का कपड़ा जिसके अंदर हमें इसको अलग करना होगा। तो हम ये इस तरीके से, और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इस तरीके से। इस तरह पानी डालने से क्या होता है कि इसके अंदर जो लेमन का जूस है उसकी जो खटास है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो इसमें एक कप पानी मैं और ऐड कर दूंगी। एक कप पानी हम यहाँ पर और डाल लेंगे ताकि ये एकदम से ठंडा हो जाए। और अब हमें क्या करना है कि इसको इस तरीके से उठाएंगे, चारों तरफ से इसको उठाने के बाद में इसको निचोड़ेंगे नहीं, बल्कि इसी तरीके से हल्का सा प्रेस करके इसे इस तरीके से रख देंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे रखेंगे, तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और उसके बाद में हाँ, अगर इसके अंदर पानी हुआ तो हम इसको निचोड़ेंगे, वरना तो हम इसे निचोड़ेंगे नहीं, इसी तरीके से रखा रहने देंगे। पंद्रह बीस मिनट के बाद में मैं आपको दिखाती हूँ।
अब ये जो पानी बचा है हमारे छेने का, ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है, तो इससे आप आटा गूंद सकते हैं, साथ ही आप सब्ज़ी में भी यूज़ कर सकते हैं। उसकी ग्रेवी बनाने में आप इसको यूज़ कर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है, काफ़ी हाइजीनिक होता है। हमारे छेने को इस तरीके से रखे हुए तकरीबन 25 मिनट हो गए हैं और अब ये बिल्कुल सही तरीके से निचोड़ चुका है। अब आप देख सकते हैं, ये देखिए कितना ये खिला खिला है, इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हमें क्या करना है कि ये जो छेना है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, ये देखिए अगर आप निचोड़ते हैं तो ये थोड़ा हार्ड हो जाता है, लेकिन ये सॉफ्ट है। तो अब हमें क्या करना है कि इसे हम सारा एक तरफ इस तरीके से कर लेंगे और इसे हम इस तरीके से अपनी ये जो हथेली होती है इस तरीके से हम इसे मलेंगे, इसको गूंदेंगे हम इस तरीके से। इस तरह गूंदने से क्या होता है कि ये जो छेना है हमारा बिखरा बिखरा, इसको बिल्कुल सॉफ्ट हो जाना चाहिए और साथ ही इसका बिल्कुल इकट्ठा डो बनकर तैयार हो जाना चाहिए। इस तरीके से हम इसे सॉफ्ट करेंगे रगड़ते हुए अपनी हथेलियों से, इस तरीके से। अभी सिर्फ हमें दो ही मिनट हुए हैं और ये बिल्कुल एक तरीके से यूँ जुड़ने लगा है। हमारा जो छेना है वो सारा इस तरीके से जुड़ने लगा है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे जो दो टीस्पून हमने यहाँ पर मैदा लेके रखा है वो इसको ऐड कर लेंगे और इसके साथ में भी इसे तकरीबन तीन चार मिनट के लिए इसी तरीके से हम गूंद लेंगे आटे की तरह। छेने को रगड़ रगड़ कर हमने बिल्कुल डो की फॉर्म में ले आए हैं। बहुत ही स्मूथ सा डो बनकर हमारा तैयार हो चुका है। तो अब हम इसकी गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे और उससे पहले हम अपनी चाशनी को बनने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप चीनी ली है, साथ ही हम ले लेंगे एक कप पानी इसके अंदर। जो दो इलायची ली थी मैंने उनका थोड़ा सा मुंह खोल लिया है, उसको थोड़ा सा क्रश कर दिया है। ये एक कप पानी हो गया। मैं इसके अंदर हाफ कप पानी और ऐड करूँगी। इसके अंदर हम हाफ कप पानी और ऐड कर देंगे क्योंकि इसकी चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है, पतली होती है, इसीलिए हमने डेढ़ कप पानी डाला है एक कप शुगर में। तो इसे हम बॉईल करने के लिए रख देंगे कवर करके। और अब हम अपने रसगुल्ले की जो बॉल्स हैं वो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसके अंदर से हम छोटे-छोटे पोर्शन तोड़कर एक साइड में रख लेंगे, उसके बाद में हम गोल करना स्टार्ट करेंगे। और अब हम एक पोर्शन ले लेंगे, उसको हथेलियों के बीच में हल्के हल्के से इस तरीके से घुमाएंगे और इसको गोल बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके अंदर कोई भी क्रैक नहीं होना चाहिए। इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता से आप इसको बिल्कुल चिकना बनाकर तैयार कर लीजिए। rasgulla जो है वो एकदम चिकना होना चाहिए, इसके अंदर कोई क्रैक नहीं होना चाहिए। तो सभी बॉल्स हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। इधर पानी में हमारे अच्छे से बॉईल आ गया है, चाशनी पकने लगी है। चाशनी में हमारे अच्छे तरीके से उबाल आ रहे हैं, आप देख सकते हैं चाशनी पकने लगी है। अब इसके अंदर हम एक एक करके सारे बॉल डाल देंगे। पानी इतना होना चाहिए कि ये जो हमने रसगुल्ले बनाए हैं ये अच्छे से इसके अंदर डिप हो जाएं। तो आप देख सकते हैं कि ये सारे डिप हो रहे हैं।
अब इसे कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे, जिस तरीके से ये पक रहे हैं। पाँच मिनट हो गए हैं हमारे रसगुल्लों को बनते हुए। ये देखिए, अब ये अपने साइज़ से आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा हो गए हैं, बड़े-बड़े होने लगे हैं। और इसको अब हमने क्या करना है कि इसको हल्के हाथ से इसको हल्का हल्का सा इस तरीके से फ्लिप करते जाएंगे। ये देखिए, हल्के हाथ से करना है बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं इस वक्त। अब हम तकरीबन इसे 25 मिनट के लिए और पकाएंगे। इसके अंदर एक सुराख होता है, इसमें मैंने ये कपड़ा रख दिया है ताकि इसकी जो स्टीम है एकदम से बाहर ना आए, इसके साइड एकदम सील होनी चाहिए। अब इसको हम क्या करेंगे कि मीडियम फ्लेम कर देंगे और 25 मिनट के लिए और पकाएंगे। मीडियम फ्लेम पे पकते हुए हमारे रसगुल्लों को तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि रसगुल्ले हमारे डबल से भी ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। मतलब ये है कि इसके अंदर हमें तीन की गुंजाइश बीच में लेने पड़े मुझको, क्योंकि ये काफ़ी बड़े-बड़े फूल कर हो चुके हैं। और इसको मैंने हल्के हाथ से इस तरीके से फ्लिप कर दिया था। ये देखें आप, गैस का फ्लेम अब हम और स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे इसे 10 मिनट के लिए और कुक करेंगे। तो ये मैंने बीच में आपको दिखाना इसलिए ज़रूरी समझा। देखिए आप कितने बड़े-बड़े माशाल्लाह हो चुके हैं, कितने स्पंजी बनकर तैयार हो रहे हैं ये। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे इसे हम तकरीबन 10 से 12 मिनट और कुक करेंगे। स्लो फ्लेम पे रसगुल्लों को बनते हुए तकरीबन 10 मिनट और हो गए हैं। ये देखिए, मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दिया था क्योंकि इसके अंदर पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया था। आप देख सकते हैं कि इस पर हल्का सा गुलाबी सा कलर आ गया है। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था क्योंकि ये काफ़ी बड़े-बड़े हो गए हैं माशाल्लाह से फूल फूल कर। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे और उसको इसी हाल में हम ठंडा होने हो जाने देंगे। इसको हम बिल्कुल ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद में आपको सर्व करके दिखाएंगे। तो गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर लेंगे। तो बंगाली रसगुल्ले हमारे बनकर तैयार हो गए हैं, बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि ये कितने बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए इसके अंदर कितना जूस है, ये मैं आपको निचोड़ कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप कितना जूस है इसके अंदर, और ये फिर वापस उसी शेप में आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये काफ़ी स्पंजी बनकर तैयार हुए हैं। ये देखें आप। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। सर्व करने के लिए मैंने ये एक कढ़ाई टाइप की डिश ले ली है। बहुत ही शानदार बनकर तैयार हुए हैं। आप भी अपने घर में इसको बना सकते हैं, बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हैं, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। बहुत ही शानदार हमारे स्पंज रसगुल्ले बनकर तैयार हुए हैं। एक मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये देखें आप, ये देखिए कितने स्पंजी हैं। इसके अंदर आप जाली देख सकते हैं। ये देखिए, मैं इसको वापस देखिए कितने स्पंजी बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही शानदार बनकर तैयार हुए हैं। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए, जब मैं इसको छोड़ रही हूँ तो ये वही अपने वापस शेप में आ रहा है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई करें, अपनी फैमिली के साथ में एंजॉय करें। अगर रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और Share करें और मेरे चैनल Recipes With Me को Subscribe करें। तो मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई recipe के साथ में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।